नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में सुबह सुबह लोगों ने महसूस किए भूकंप के झटके। Bihar में डेंगू मरीजों का आंकड़ा बारह हजार के पार। दीपावली छठ को देखते हुए दो सौ तिरासी स्पेशल ट्रेन की हुई घोषणा। दशहरा Durga puja के अवसर पर सुरक्षा हेतु आवश्यक सलाह। अहमदाबाद और चेन्नई की पिच को औसत रेटिंग देने पर राहुल द्रविड़ का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में सुबह सुबह लोगों ने महसूस किए भूकंप के झटके। आज यानी रविवार को सुबह सात बजकर चौबीस मिनट पर Bihar के पटना, गोपालगंज समेत कुछ जिलों में भूकंप के झटके महसूस किए गए। बता दें कि भूकंप का केंद्र नेपाल के काठमांडू के पास था। वहीं भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर पाँच दशमलव तीन मापी गई है, जबकि गहराई दस किलोमीटर नीचे रही। जैसे ही भूकंप के झटके महसूस किए गए, तमाम लोग अपने अपने घरों से बाहर आ गए। हालांकि अभी तक कहीं से भी कोई जान माल के क्षति की खबर सामने नहीं आई है। बता दें गोपालगंज और पटना समेत Bihar के कई जिलों के लोगों को सुबह में तीन से चार सेकंड के लिए भूकंप के झटके महसूस हुए। इसलिए Bihar के अधिकांश क्षेत्रों में सिर्फ हल्का सा कंपन महसूस किया गया। वहीं तीव्रता कम होने के कारण कई लोगों को भूकंप के झटके महसूस भी नहीं हुए। Mahashtami को Patandevi और शीतला मंदिर पहुंचे CM Nitish. आज नवरात्र का आठवां दिन है। ऐसे में आज Mahashtami के दिन माता के आठवें स्वरूप मां महागौरी की पूजा अर्चना की जा रही है। इसी कड़ी में आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सुबह सुबह पटना सिटी स्थित Patandevi और शीतला मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने पूजा अर्चना कर देश और प्रदेश में सुख, शांति और समृद्धि की कामना की। दरअसल नीतीश कुमार हर साल Mahashtami को Patandevi और शीतला मंदिर में पूजा अर्चना करते हैं। इस दौरान सीएम के साथ विभिन्न विभागों के अधिकारी भी मौजूद रहे। मालूम हो कि सीएम के आगमन को लेकर पटना सिटी में सुरक्षा व्यवस्था सख्त रख दी गई थी। वहीं अब शाम को CM Nitish गर्दनी बाग स्थित माता के मंदिर में पहुंचेंगे और वहां भी पूजा अर्चना करेंगे। इससे पहले भी बीते दिन शनिवार को महासप्तमी के मौके पर CM Nitish डाक बंगला के पूजा पंडाल में पहुंचे थे और माता की पूजा अर्चना की थी। Bihar में डेंगू मरीजों का आंकड़ा बारह हजार के पार। Bihar में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। इसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि राज्य भर में डेंगू मरीजों की संख्या बारह हजार के पार पहुंच गई है, जबकि अब तक इकतालीस लोग ऐसे हैं जिनकी डेंगू से मौत भी हो चुकी। पिछले पांच दिनों में हर दिन कम से कम तीन सौ चौसठ डेंगू के नए मरीज मिल रहे हैं। वहीं राज्य में पिछले चौबीस घंटे में डेंगू के कुल तीन सौ सैंतीस नए मरीज सामने आए हैं, जिसमें से सबसे अधिक Bihar की राजधानी पटना में एक सौ सतहत्तर मरीज मिले हैं। वहीं इसके अलावा सारण में बाईस, वैशाली में सोलह, मुजफ्फरपुर में पंद्रह और बेगूसराय में तेरह मरीज मिले हैं। इस साल राज्य में अब तक डेंगू मरीजों की संख्या बारह हजार आठ सौ उन्नीस हो चुकी है। इस स्थिति को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की तरफ से राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में डेंगू वार्ड बनाए गए हैं, जिनमें बड़ी संख्या में मरीज भर्ती है।
Bihar शिक्षक भर्ती के सभी विषयों के रिजल्ट जारी। बीते दिन शनिवार की देर रात को Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा का माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के बाकी बचे हुए चौदह विषयों का भी नतीजा जारी कर दिया गया है। इसी के साथ अब Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा के सभी विषय का रिजल्ट जारी हो चुका है। इस बात की जानकारी बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि शेष सभी टीआरई परिणाम हमारी वेबसाइट पर अपलोड करने के लिए एनआईसी को भेज दिए गए हैं। सड़सठवें सीसीई के अंतिम परिणाम इस महीने के अंत तक घोषित किए जाएंगे। ऐसे में अब अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट बीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड की मदद से जाकर देख सकते हैं। दीपावली छठ को देखते हुए दो सौ तिरासी स्पेशल ट्रेन की हुई घोषणा। Durga puja, दीपावली और छठ के दौरान लोगों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से यात्रियों को सुविधा देने के लिए देश भर से दो सौ तिरासी फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों के परिचालन की घोषणा की गई है। केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा कहा गया है कि अब विशेष ट्रेनें 4480 फेरे लगाएंगी। रेल मंत्री के मुताबिक दक्षिण मध्य रेलवे में अंठावन ट्रेनों की घोषणा की गई है जो 404 फेरे लगाएंगे। तो वहीं पश्चिम रेलवे के द्वारा 36 ट्रेनों का संचालन किया जाएगा जो अधिकतम एक हजार दो सौ सड़सठ यात्राएं करेंगे। इसके अलावा उत्तर पश्चिम रेलवे 24 स्पेशल ट्रेन चलाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिकांश ट्रेन दिल्ली और मुंबई जैसी महानगरों से Bihar और उत्तर प्रदेश के शहरों के लिए चलाई जा रही है, जिससे कि यात्रियों को दीपावली और छठ पूजा में घर जाने में आसानी होगी। उत्तर रेलवे के महाप्रबंधक शोभन चौधरी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इन स्पेशल ट्रेनों के अलावा मौजूदा उनहत्तर ट्रेनों में अतिरिक्त कोच जोड़े गए हैं। दशहरा Durga puja के अवसर पर सुरक्षा हेतु आवश्यक सलाह। दशहरा Durga puja के अवसर पर पंडालों और रावण वध के अवसर पर भारी भीड़ इकट्ठा होती है। इन अवसरों पर सुरक्षित आयोजन एवं भीड़ प्रबंधन हेतु प्रशासन के निर्देशों का पालन करना अति आवश्यक है। ऐसे में प्रशासन के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार पूजा पंडालों, मेले में चलते फिरते रहें, एक स्थान पर रुककर भीड़ न लगाएं। छोटे बच्चों, महिलाओं, बीमारों या वृद्धों के जेब में या गले में घर का पता और फोन नंबर अवश्य रख दें। यदि आप परिवार या समूह के साथ हैं तो किसी आपात स्थिति में मेला क्षेत्र के बाहर मिलने का एक स्थान सुनिश्चित कर ले। एक दूसरे का फोन नंबर अपने पास रखें। भगदड़ के समय संयम बरतें, घबराएं नहीं। आपात स्थिति में निकटतम पुलिस प्रशासन को सूचित करें। बिजली के तारों और उपकरणों से दूर रहें और प्रशासन की ओर से की जाने वाली घोषणाओं को ध्यान से सुनें और उसके अनुसार व्यवहार करें। बता दें कि किसी भी आपातकालीन स्थिति में हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य चार या शून्य छह एक दो दो आठ पाँच एक शून्य सात शून्य या शून्य सात शून्य दो नौ शून्य एक सात शून्य पर संपर्क करें।
राज्य के मेडिकल कॉलेज में दाखिला कराए 804 छात्रों के पंजीयन पर रोक। राज्य के मेडिकल कॉलेज में नामांकन कर चुके एमबीबीएस कोर्स के 804 छात्रों के पंजीयन पर अगले आदेश तक रोक लगा दी गई है। बता दें कि इतने छात्रों का एमबीबीएस कोर्स में बीसीईसीई ने 30 सितंबर के बाद नामांकन लिया था और स्ट्रे वैकेंसी के लिए 18 अक्टूबर तक चॉइस फिलिंग कराया था, जिसमें करीब उनसठ सीट बची हुई थी। वहीं अब बीसीईसीई के द्वारा स्ट्रे वैकेंसी में नामांकन के लिए काउंसलिंग पर रोक लगा दी गई है। ऐसे में अब नेशनल मेडिकल कमीशन यानी कि एनएमसी से पत्र प्राप्ति के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। वहीं दूसरी तरफ छात्रों का आरोप है कि Bihar में विलंब से नामांकन की प्रक्रिया शुरू की गई थी, इसकी वजह से छात्रों का करियर दांव पर लग रहा है। बता दें कि इस संबंध में बीसीईसीई के ओएसडी अनिल कुमार के द्वारा स्वास्थ्य विभाग को बिंदुवार जानकारी उपलब्ध करा दी गई है। वहीं सरकार के द्वारा भी एनएमसी को पत्र भेज दिया गया है। cyberfraud का Bihar to Singapore connection. Bihar में cyberfraud से जुड़े मामलों में लगातार तेजी से बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए साइबर थाना भी स्थापित किए गए हैं। बता दें कि एक ऐसे मामले का खुलासा हुआ है जो Bihar और सिंगापुर से जुड़ा हुआ है। दरअसल सिंगापुर के कई लोगों से cyberfraud के माध्यम से ठगी की गई राशि Bihar के फर्जी खातों में जमा कराई गई है। इस बात का खुलासा सीबीआई जांच में हुआ है, जिसमें 150 से अधिक ऐसे संदिग्ध बैंक खाता सामने आए हैं जिसमें साइबर ठगी से एकत्र पैसे जमा किए गए हैं। इसके अलावा इन खातों से ही जुड़ी हुई एक फर्जी या खोखा कंपनियां भी सामने आई हैं, जिनके खातों में भी पैसे डालकर कहीं दूसरे खातों में ट्रांसफर किए गए हैं। अब तक इस पूरे रैकेट में 16 मुख्य बैंक खातों का पता चला है, जिसमें सबसे ज्यादा ठगी के तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए डाले गए हैं। वहीं जांच के दौरान यह भी पता चला है कि सिंगापुर के करीब 400 नागरिकों को निशाना बनाकर विभिन्न सोशल साइट्स के माध्यम से ठगी की गई है। Durga puja में Bihar में बना डेढ़ करोड़ वाला पंडाल। सप्तमी की पूजा के बाद पूजा पंडालों में पट खुलने के बाद काफी भीड़ देखी जा रही। बता दें कि Bihar के हर जिले में उत्सवी माहौल है, लेकिन Bihar के मुंगेर जिले के कल्याणपुर में दक्षिण भारत के सुप्रसिद्ध मदुरई स्थित मीनाक्षी मंदिर के तर्ज पर पंडाल का निर्माण किया गया है, जिस पर डेढ़ करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इस पंडाल में 75 फीट ऊंची आदि शिव योगी की प्रतिमा भी है, जो लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। बता दें कि इस पंडाल का निर्माण यूथ क्लब पूजा समिति के द्वारा करवाया गया है, जिसे पश्चिम बंगाल, झारखंड के करीब 50 से अधिक कारीगरों के द्वारा तैयार किया गया है। मालूम हो कि मीनाक्षी मंदिर में विभिन्न देवी देवताओं की प्रतिमा बनाई गई है। उसी के तर्ज पर इस पंडाल में भी विष्णु, राम, रावण सहित विभिन्न देवी देवताओं की प्रतिमा, 100 देवी देवताओं की कागज की लुगदी से तैयार प्रतिमा चिपकाई गई है। तेजस्वी को उत्तराधिकारी वाले CM Nitish के बयान पर लालू यादव ने दिया जवाब। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा तेजस्वी यादव को उत्तराधिकारी घोषित करने पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि ठीक है, बहुत अच्छा है।
दरअसल राजधानी पटना में इस बार CM Nitish कुमार सहित कई राजनीतिक दिग्गज पंडालों में मां दुर्गा की पूजा अर्चना कर रहे हैं। इस मौके पर राजद सुप्रीमो लालू यादव भी सड़कों पर निकले हुए हैं। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि आज देश में चारों तरफ असत्य ही असत्य है। मैं कामना करता हूं कि सत्य की जीत हो। इसी दौरान लालू प्रसाद यादव के द्वारा नीतीश के बयान पर अपनी प्रतिक्रिया भी दी गई। चिराग पासवान का CM Nitish पर तंज। बीते दिन Bihar के पहले पूर्व मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह की जयंती पर आयोजित कार्यक्रम में एलजेपीआर के चिराग पासवान के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए कहा गया कि मुख्यमंत्री लिबास की तरह गठबंधन बदलते रहते हैं। अगर वह इंडिया गठबंधन में रहते हैं तो एनडीए की तरफ झांकते हैं और एनडीए में रहते हैं तो महागठबंधन की ओर झांकते हैं। यह उनकी पुरानी आदत है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को तेरह करोड़ बिहारी की चिंता नहीं है। उन्होंने समूचे राज्य को जात पात में बांट दिया है। वह अंग्रेजों वाली नीति बांटो और राज करो की नीति पर काम कर रहे हैं, लेकिन जनता उनकी हकीकत अब समझ चुकी है और आने वाले लोकसभा और विधानसभा में उनका सबक जरूर सिखाएगी। उन्होंने कहा कि जदयू Bihar में तीसरे नंबर की पार्टी बनकर रह गई है और आने वाले दिनों में पार्टी शून्य पर जाएगी। मधेपुरा में पप्पू यादव ने किया खुर्दा मेले का शुभारंभ। जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व मधेपुरा के पूर्व सांसद पप्पू यादव समेत अन्य लोगों के द्वारा दीप प्रज्वलित कर Bihar के मधेपुरा स्थित प्रसिद्ध खुर्दा मेले का शुभारंभ किया गया। बता दें कि मेला में इस बार कई सितारों की महफिल सजने वाली है। वहीं मेला में बंगाल के कलाकारों द्वारा भव्य पंडाल का निर्माण किया गया है, जिसमें मां दुर्गा की प्रतिमा विराजमान है। इसके अलावा मेला ग्राउंड में कबड्डी प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया है, जिसमें मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, मुजफ्फरपुर, मुंगेर समेत कई जिलों की महिला एवं पुरुष टीमों ने भाग लिया है। मौके पर पप्पू यादव के द्वारा कहा गया कि अगले साल से खुर्दा महोत्सव के नाम से यह मेला जाना जाएगा। CM Nitish के उत्तराधिकारी पर Bihar कांग्रेस का बयान। बीते दिन कांग्रेस के Bihar प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के उत्तराधिकारी पर बयान देते हुए कहा गया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कई बार कहा जा चुका है कि अगला चुनाव तेजस्वी यादव के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। ऐसे में वो कुछ नई बात नहीं कह रहे। उन्होंने पहले भी ये बातें बोली हैं। उन्होंने कहा कि वर्ष 2020 के विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू तब एनडीए के हिस्से में थी। उस दौरान चुनाव पक्ष में एनडीए के पक्ष में था। वहीं प्रतिद्वंदी के रूप में उस दौरान कांग्रेस और राजद एक साथ मैदान पर उतरे थे, जिसमें कई मंचों पर तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री का चेहरा बताकर प्रोजेक्ट किया गया था। ऐसे में अब अगले चुनाव में तेजस्वी यादव के सहारे चुनाव लड़ा जा सकता है। वहीं उस चुनाव में राजद ने सर्वाधिक विधानसभा की सीटों पर जीत हासिल की, लेकिन एनडीए गठबंधन को पूर्ण बहुमत मिला। अहमदाबाद और चेन्नई की पिच को औसत रेटिंग देने पर राहुल द्रविड़ का बयान। आईसीसी के द्वारा अहमदाबाद और चेन्नई की पिच को औसत रेटिंग देने पर मुख्य कोच राहुल द्रविड़ के द्वारा आज वैश्विक संस्था से सम्मानपूर्वक असहमत होते हुए कहा गया कि मैं निश्चित रूप से उन दो विकेटों के लिए दी गई औसत रेटिंग से सम्मानपूर्वक असहमत रहूंगा। मुझे लगता है कि वह अच्छे विकेट थे। यदि आप केवल 350 रन का खेल देखना चाहते हैं और केवल उन्हीं विकेट को अच्छा मानते हैं तो मैं इससे असहमत हूँ। मुझे लगता है कि आपको विभिन्न कौशल देखना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर हम केवल चौके और छक्के लगाते देखना चाहते हैं और दिल्ली और पुणे जैसी पिच को अच्छा विकेट मानते हैं तो यहाँ गेंदबाज क्यों हैं।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव सात चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव चार चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव छह एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, मुंटू रंगीला, गुड़िया कुमारी मौर्य, गोनर शर्मा, जरीन आर्या चंद्रवंशी, शंकर मुखिया, कुश कुमार यादव, मुकेश राज, राम सेवक यादव, चंदन कुमार, श्रवण कुमार, मारुति नंदन, प्रमोद कुमार, कुणाल कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, दशहरा Durga puja के अवसर पर आपके क्षेत्र में सुरक्षा को लेकर क्या व्यवस्था किए गए हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news। और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।